हलो सूपर इन्वेस्टर्स बात करेंगे प्राइट कॉंग ग्रूप के बारे में और जिस खबर का सबको इंतजार था वो आ चुकी है आप समझ गये होंगे मैं किस खबर की बात कर रहा हूँ कॉर्टर वन के रिजल के बारे में खबर आ चुकी है आईए जानते है कब है कितने बज़े है क्या है सब डिटेल्स उसके पहले आपको बता दू अगर आपको चाहिए कल के लिए जैकपॉट शेर या आप चाहते हो आपका पॉर्टफोलियो हम लोग हैंडल करें तो उसके ल रुपीज 20 पैसे का लो लगाया एंड क्लोजिंग दिया 24 रुपीज 45 पैसा 3% के आसपास आज भी गिरावट देखने को मिली जहां तक एम ओडर की सवाल है 4800 शेर्स पाइंग के लिए लगे वे हैं जो कि कोई खास नहीं है एनसी पर आराउंड वन करोर शेर्स टेड सुष्ती चाही भी है प्रैटकॉं ग्रूप में डेली उपर खुलता है और सेलिक प्रेशर के कारण डेली हमें नीचे ही गिरते वे देखने को मिलता है सबको इंतजार था कौटर वन के रिजल के डेट कव आएगी कव आएगी तो वह आ चुकी है जहां तक डिलोरी परसें को थाइट्रेश होना इक्स्पेटेड ही था फ्रेंड्स में देखिये आपको बार बार रिक्वेस्ट करना हूं एक ही शेयर में पुरा पैसा मत लगाई जो लोग आपको बोलते हैं कि कमजोर हातों से मजबूत हातों में जा रहा है आप से माल लूटा जा रहा है वगेरा वगेरा ऐसा कुछ नहीं होता है आप देख रहे हो आपको जितना भर भर कर चाहिए आप बाइक कर सकते हो ब्राइट कांग ग्रूप को अभी तो मिल रहा है एकदम आसानी से तो जिन लोग को मिल नहीं रहा था या जो सोच रहे थे हाथ से छूड़ जाएगा अभी भी पकड कर सकते हो बट मैं ऐसा नहीं कहता हो क्योंकि मुझे पता है कि शेर की भागने के एक लिमिट होती है और एक टाइम होता है भागने का अभी वो टाइम आया नहीं है तो थोड़ा पेशन्स रखी है क्योंकि आप बार-बार एवरेजिंग करते जाएंगे आपका पैसा आपको समझ में आ जाएगा कि आपने क्या करना चाहिए फ्रेंड्स देखिए मार्केट में कितने शेर से जो कितना भाग रहे है आज भी कोई शेर 8% भागा कोई 10% भागा को 14% भागा तो ऐसे शेर्स आपके आज से निकल जाते है क्योंकि आप एक ही शेर में बहुत ज्या है मेंटेन करके रखिए वेट कीजिएह वोन का रिजर्स पर रिजल आने दीजिए कोट रमकर रिजल आने वाला है 14 उब्यसको सिर्फ आफ यह चो की मैने आपको पहले भी बता दिया थाarts 14 वा Healthıldस को आट सकता और वही डेट कंपणी ने डिकलेर की है हाला कि कंपणी ने इसमें कोई भी टाइम डिकलेर किया नहीं है कि मिटिंग कितने बज़े होगी इतना ही कहा है नोटिफिकेशन में जो कि अभी अभी आया है कि 14 तारिक को 14 अगस को कॉर्टर वन के रिज़ल्ट डिकलेर किये जाएंगे बट जो हमें आदत मालम है प्राइट कम रूप के मैनेजमेंट की मार्केट बंध होने के बाद ही रिज़ल्ट आते है रात को लेट रिज़ल्ट डिकलेर होते है 9, 10, 11, 12 बज़े वैसे भी बंदरा को तो होलिडे है 15 अगस का इसलिए टेंशन देने के जूरत नहीं है शांती सा सोजाना क्योंकि 15 अगस को भी आप कुछ कर भी करनी पाएंगे वैसे भी तो शांती सा सोजाना क्योंकि 14 अगस को रिज़ल्ट 99% मार्केट बंद होने के बाद ही आएंगे जो लोग नए है प्राइट काम रूप में उनके लिए बता रहा हो अब देखता है रिज़ल्ट के डेट आरे आ गई है उसका इफेट कल उसके शेर प्राइज पे क्या होता है प्राइट काम रूपे वी होब कि इसमें फिर से तेजी बने क्योंकि चन्दली रिज़ल्ट के डेट आने के बाद तेजी बनती है बर जो इसाफ से अभी सुस्ती चल रही है वो इसाफ से कुछ कहे नहीं सकते है हाला कि एसम स्टेज बन में अभी भी बनावा है और सरकीट लिमिट अभी भी पाच है तो रिज़ल्ट आते आते हैं और पेटर लोग ज़रूर कोशिश करेंगे कि यह एसम लिस से बाहर निकल जाए देखते हैं क्या होता है बाकी अभी काफी क्रूशल लेवल पे बाहर बाहर आ रहा है 24 रुपीज ब्रेक नहीं करना चाहिए नहीं तो 21-20 रुपीज तक भी जा सकता है रेजिस्टन जो है स्ट्रॉंग 26 रुपीज के आसपास है उसके बाद 29-33 ऐसे लेवल से देखते हैं रिज़ल की डेट आ चुकी है उसका अभी खल मार्केट पे या अफ्राइट को रुप के शेर पे क्या असर पड़ता है बट जलबाजी नहीं करना है आपने जितने बाए करके रखे है शारती से बेठिये रिज़ल रहने के बाद भी बाए कर सकते है ऐसा कुछ नहीं कि ट्रेंट छूट जाएगी बाकी मर्जी आपकी है ज्यादा पैसा एक शेर में लगाना नहीं है अलालग शेर में लगाना है तो आपके पोर्टफिल में प्रॉफिट कोई ने कोई शेर देते रहता है काफी लोगों ने एक ही शेर में पैसे लगा कर रखे है और फ्रंट ब्लॉक होके पड़े है बाके शेर भाग रहे है और आपका शेर अटका पड़ा है तो इस बात का आप ध्यान रखिए बाकी लेट सो कि कल इस नियूस के कारण फिर से शेर में तेजी आ जाए तैंकिय फ्रेंट्स